नमस्ते साथियों, मैं सूरज छेत्री आप लोग सभी को Farming India यूट्यूब चैनल पे स्वागत करता हूं। साथियों, कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो अपलोड किया था जहां मैंने आप लोगों को बताया था कि अगर मुर्गियों को डायरिया हो जाता है तो मुर्गियां तरह तरह के बीट करती है, कभी सफ़ेद, कभी लाल तो कभी पीली। और उसे ठीक करने के लिए, मतलब मुर्गियों को अगर डायरिया हो जाता है तो उसे ठीक करने के लिए मैंने एक टेबलेट का नाम आप लोगों को बताया था। साथियों, इस वीडियो में आप लोगों को मैं बताऊंगा कि अगर मुर्गियों को डायरिया हो जाता है, अगर मुर्गियों को बीट का समस्या होता है तो उसे हम देसी तरीके से किस तरीके से ठीक कर सकते हैं। इस वीडियो में आप लोगों को एक ऐसे प्राकृतिक चीज़ के बारे में बताने वाला हूं जिसे अगर आप लोग मुर्गियों को देते हैं तो मुर्गियों का डायरिया ठीक हो जाता है। तो प्लीज़ आप लोग ये वीडियो पूरे लास्ट तक ध्यान से देखना। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोग सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहता हूं, अगर आप लोग इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके उसमें जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर लीजिए ताकि सबसे पहले आप लोगों को वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। साथियों, मुर्गियों को डायरिया क्यों होता है, मुर्गियों में जो बीट का समस्या दिखाई देता है उसका कारण क्या है, उसके बारे में मैंने पहले के वीडियो में आप लोगों को बताया है। फिर भी इस वीडियो में आप लोगों को शॉर्ट में बता देना चाहता हूँ। अगर हम मुर्गियों को गंदे जगह पर रखते हैं, अगर हम मुर्गियों को गंदे बर्तनों में दाना पानी खाने के लिए देते हैं, मुर्गियों को अगर हम सड़ा हुआ दाना खाने के लिए देते हैं, अच्छे क्वालिटी के दाना अगर मुर्गियों को खाने के लिए नहीं देते हैं और मुर्गियों को अगर हम सही टेम्परेचर पे नहीं रखते हैं तो इसके वजह से मुर्गियों में ये बीमार दिखाई देता है। मतलब मुर्गियों को डायरिया होता है और उसके वजह से मुर्गियाँ तरह तरह के बीट करती है, कभी सफ़ेद, कभी लाल तो कभी पीली। साथियों, अगर मुर्गियों को डायरिया हो जाता है और उस समय अगर आप लोग ये सोच रहे हैं कि मुर्गियों को हम कोई एंटीबायोटिक नहीं देंगे क्योंकि एंटीबायोटिक देने से मुर्गियों का जो वज़न है वो कम हो जाता है, और उसके लिए अगर आप लोग देसी दवा का इस्तेमाल कर सकते हैं तो आप लोग इस दवा का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका नाम है पत्थर चट्टा। आप लोग देख सकते हैं इसे पत्थर चट्टा कहा जाता है और इसे वंडर ऑफ लीफ भी कहा जाता है। साथियों, अगर मुर्गियों को डायरिया हो जाता है तो उस समय आप लोगों को करना क्या है, कुछ पत्थर चट्टा के पत्ते लेना है और उसे कूट कर उसका रस निकाल कर पानी में मिक्स करके मुर्गियों को पीने के लिए देना है। और इसे अगर आप लोग लगातार तीन दिन तक दिन में एक बार सुबह के समय में मुर्गियों को पीने के लिए देते हैं तो डायरिया ठीक हो जाता है, मुर्गियों का जो भी बीट का समस्या होता है वो ठीक हो जाता है। साथियों, अगर आप लोगों के पास सौ मुर्गी है और सौ मुर्गियों में अगर पाँच मुर्गियों को ही डायरिया हुआ है तो आप लोग और एक काम कर सकते हैं, उन पांच मुर्गियों को साइड कर देना है। मतलब जिन मुर्गियों को डायरिया हुआ है, जिन्हें बीट का समस्या हुआ है, उन्हें साइड कर देना है और उन्हें अलग रखकर ये पत्थर चट्टा के पत्ते का जो रस होता है उसे पीने के लिए देना है और इसी तरीके से आप लोग उनका डायरिया ठीक कर सकते हैं। साथियों, अगर आप लोग सभी मुर्गियों को ये दवा पानी में मिक्स करके देना चाहते हैं तो आप लोगों को ज़्यादा पानी नहीं लेना है।
एक बार में आप लोग मुर्गियों को जितना पानी पीने के लिए देते हैं उतना पानी तो आप लोगों को बिल्कुल भी नहीं लेना है। देखिए, अगर आप लोग एक बार में मुर्गियों को 10 लीटर पानी पीने के लिए देते थे तो ये दवा जब आप लोग पानी में मिक्स करके मुर्गियों को देंगे तो उस समय आप लोगों को 3 से 4 लीटर पानी ही लेना है, क्योंकि अगर आप लोग ज़्यादा पानी इस्तेमाल करेंगे तो दवा का जो टेम्पर होता है वो कम हो जाता है, जिसके कारण वो मुर्गियों को असर नहीं कर पाता है। इसलिए आप लोगों को ये बात अच्छे से ध्यान देना है, पानी आप लोगों को ज़्यादा नहीं लेना है, कम से कम पानी में ही मेडिसिन मिक्स करके मुर्गियों को देना है। मुर्गियों के डायरिया ठीक करने का ये हो गया पहला देसी तरीका। अब मैं आप लोगों को दूसरे देसी तरीके के बारे में बताने वाला हूँ। अगर आप लोग दूसरे देसी तरीके से मुर्गियों के डायरिया ठीक करना चाहते हैं तो आप लोगों को चाहिए कच्चा हल्दी, जीरा और उसके साथ साथ पत्थर चट्टा के पत्ता। आप लोगों को करना क्या है, कच्चा हल्दी और पत्थर चट्टा का जो पत्ता होता है उसे कूट कर उसका रस निकालना है। लगभग 40 से 45 एम एल उसका रस निकालना है और उसके साथ साथ आप लोगों को पाउडर जीरा भी लेना है। देखिए, अगर आप लोगों के पास पाउडर जीरा मौजूद नहीं है तो आप लोग जीरा को ग्राइंड करके उसे पाउडर बना सकते हैं और उस रस में, मतलब कच्चे हल्दी और पत्थर चट्टे के पत्ते को कूटकर आप लोगों ने जो रस निकाला था उसमें कुछ चुटकी जीरा भी डाल देना है और इसे पानी में मिक्स करके मुर्गियों को पीने के लिए देना है। देखिए, इसे अगर आप लोग लगातार तीन दिन तक दिन में एक बार सुबह के समय में मुर्गियों को पीने के लिए देते हैं तो मुर्गियों का जो डायरिया होता है वो ठीक हो जाता है। मुर्गियों का जो बीट का समस्या होता है वो ठीक हो जाता है। मुर्गियाँ अगर सफ़ेद, लाल या पीली रंग की बीट कर रही है तो वो ठीक हो जाता है। साथियों, आप लोगों को पानी ज़्यादा नहीं लेना है। अगर आप लोग 40 एम एल ये रस निकालते हैं तो उसके हिसाब से आप लोगों को एक लीटर पानी लेना है और अगर आप लोग 80 एम एल या 90 एम एल इसका रस निकालते हैं तो आप लोगों को दो लीटर पानी लेना है और इसी हिसाब से मुर्गियों को पीने के लिए देना है। तो साथियों, यही थे कुछ जानकारी जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया। और अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया और वीडियो से कुछ सीखने को मिला तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना और दोस्तों के साथ और अपने परिवार के साथ वीडियो को शेयर ज़रूर करना। तो साथियों, आज के लिए बाय बाय, मिलते हैं फिर एक ज़बरदस्त वीडियो के साथ।